अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोग के साथ Breakfast की एक बहुत ही इजी रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये रेसिपी बहुत ज़्यादा मज़ेदार बनती है, तो आप इसे Breakfast में बना सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए हमने एक बड़े साइज़ का आलू ले लिया है। आलू को छील लेना है, उसके बाद इस तरीके से हमने इसके टुकड़े काट लेने। इतना मोटा हमने आलू को रखना है, तो सारे आलू को हम इस तरीके से काट लेंगे। तो यहाँ हमने आलूओं को काट लिया। बाउल में हमने पानी ले लेना है और आलू को अच्छे तरीके से हमने धो लेना है। धोने के बाद एक और खुश्क बाउल लेंगे, उसके अंदर हमने आलू को निकाल लेना है और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच नमक और दो चम्मच हम इसमें कॉर्नफ्लावर डालेंगे। अच्छे तरीके से हमने नमक और कॉर्नफ्लावर को आलू के ऊपर लगा देना है। तो अच्छी तरह से मैंने ये लगा दिए इसके ऊपर और उसके बाद हमने एक फ्राई पैन ले लेना है। फ्राई पैन को हमने बटर के साथ अच्छी तरह से ग्रीस कर लेना है। बटर या ऑयल के साथ आप कर सकते हैं, मैं बटर का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो अच्छी तरह ग्रीस करने के बाद हमने आलू इसके अंदर इस तरीके से सेट कर देने हैं। तो आलू को मैंने इसके अंदर सेट कर दिया है। अब इसे हम कुक करेंगे। तो इसे मैंने चूल्हे के ऊपर रख दिया है, कवर करके हम इसे पकाएंगे पाँच मिनट तक। तो यहाँ पर पाँच मिनट गुजर चुके हैं। ढक्कन उठाएंगे और आलू की हमने साइड चेंज कर देनी है। इसके ऊपर प्लेट रखेंगे और इसकी साइड चेंज करेंगे। तो दोबारा से हमने इसे सेट कर देना है। जिस तरह इसकी शेप हमने बनाई थी वैसे दोबारा से बना देनी है। और अब हमने एक अंडा ले लेना है। अब इसके अंदर चॉप की हुई सब्ज़ मिर्चें डालेंगे। दो सब्ज़ मिर्चें ली थी, बारीक चॉप की है, ये डालेंगे। थोड़ा सा हम इसमें नमक डाल देंगे, थोड़ी सी काली मिर्च डालेंगे और अच्छी तरह से हमने अंडे को फेंट लेना है। तो अंडे को मैंने अच्छे तरीके से फेंट लिया है। अब अंडे को हमने आलू के ऊपर डाल देना है, जो आलू हमने फ्राई करके रखे हुए हैं। इसके ऊपर अंडे को इस तरीके से हम फैलाएंगे और उसके बाद हमने इसके ऊपर मोज़रेला चीज़ रख देनी है। इस तरह मैंने क्यूब्स इसके काट लिए, ये रखेंगे और थोड़ी सी मोज़रेला चीज़ को हम इसके ऊपर क्रश करके डाल देंगे। अब इसके ऊपर थोड़ा सा ऑरिगेनो छिड़केंगे, इससे जो खुशबू है बहुत प्यारी इसमें से आएगी। तो इस तरह हमने थोड़ा सा ऑरिगेनो छिड़क देना है। अगर आप चाहें तो इसके ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला भी डाल सकते हैं। अब इसे हम कवर कर देंगे और पाँच मिनट इसे मज़ीद पकाएंगे। पाँच मिनट एक साइड से पकाया है और पाँच मिनट ही दूसरी साइड से। तो पाँच मिनट हो चुके हैं, चीज़ भी हमारी अच्छी तरह से मेल्ट हो चुकी है और ये देखें बहुत ज़बरदस्त हमारा Breakfast बनकर तैयार हो चुका है। तो देखें, आपको देखने में ये कितना प्यारा लग रहा है और खाने में भी ये बहुत ही मज़ेदार है। अब इसकी कटिंग कर लेते हैं और फिर मैं आपको इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ। तो ये देखें बहुत ही ज़बरदस्त बना है, दोनों साइडों से अच्छी तरह से कुक हो चुके हैं, आलू भी बहुत अच्छे तरीके से गल चुके हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब भी करें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।